गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम आपकी क्लास में लेसन फाइव मदर टेरेसा के बारे में पढ़ रहे थे। इसमें मैंने आपको बताया कि मदर टेरेसा का जो पूरा नाम था एग्नेस गोनक्सा था। एग्नेस की 18 वर्ष की आयु में स्कूली शिक्षा पूरी हो गई, फिर उसने नन बनने का फैसला ले लिया। इसके प्रशिक्षण के लिए उसे आयरलैंड जाना पड़ा। वहाँ 1928 में एग्नेस भारत लौटी वहाँ से। भारत में उन्हें जो पहला काम मिला, वो कोलकाता के सेंट मैरी स्कूल में भूगोल पढ़ाने का मिला। स्कूल में एग्नेस के रहने के कमरे की खिड़की से स्कूल के पीछे की एक गरीब बस्ती दिखाई देती थी। उस बस्ती का नाम था मोती झील, लेकिन वहाँ के निवासी बहुत गरीब थे और चारों ओर गंदगी थी। एग्नेस कमरे की खिड़की से बस्ती के लोगों के कष्टों को देखती थी और दुखी होती थी। आखिर उनसे रही, रहा नहीं गया और और उन्होंने हर रविवार मोती झील जाना आरंभ कर दिया। वे अपने साथ में दवाइयाँ और भोजन भी ले जाती थी, लेकिन उन्हें बार बार लगता था कि इतना काफ़ी नहीं है, अभी और कुछ करना चाहिए। तब एग्नेस ने अपने संगठन के अधिकारियों से अनुमति मांगी कि उन्हें गरीबों की बस्ती में रहने और काम करने की क्या दी जाए, अनुमति दी जाए। अनुमति तो मिल गई, लेकिन अस्थायी रूप से, यानी थोड़े दिनों के लिए, केवल एक वर्ष के लिए अनुमति मिली कि आप एक वर्ष के लिए वहाँ रह सकती हैं। सन 1948 में भारत की आज़ादी के एक वर्ष बाद में एग्नेस ने भारत की नागरिकता प्राप्त कर ली। तब तक लोग उन्हें मदर टेरेसा के नाम से जानने लगे। उसके बाद लोग उन्हें मदर टेरेसा के नाम से जानने लगे। अपना देश और घर छोड़े उन्हें पूरे बीस बीस वर्ष हो चुके थे। उन्होंने अनुभव किया कि गरीबों की बस्तियों में बस्तियों में रहकर काम करने के लिए उसने नर्सिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो वो नर्सिंग करने के लिए पटना आई। कहाँ पर आई नर्सिंग करने के लिए? पटना। यहाँ उन्होंने नर्सिंग प्रशिक्षण प्राप्त किया। दृढ़ निश्चयी मदर टेरेसा ने अब महानगर कोलकाता की बस्तियों में फैली गरीब बीमारी, गरीबी, बीमारी, अज्ञानता से टकराने के लिए कमर कस ली, यानी तैयार हो गई और अपनी मृत्यु तक वे इस महान सेवा कार्य में लगातार जुटी रही। उनका जो देहांत है पाँच सितंबर 1997 ईस्वी को कोलकाता में हुआ था। उनकी जो मृत्यु कहाँ पर हुई? कोलकाता में। उस समय उनकी आयु कितनी थी? 87 वर्ष, यानी सत्यासी वर्ष। अपने कार्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए मदर टेरेसा ने एक संस्था की स्थापना की और इस संस्था का नाम रखा गया मिशनरी ऑफ़ चैरिटी। इस संस्था का क्या नाम रखा गया? Missionary of charity. यह संस्था बीमार, असहाय और गरीबों की सहायता के लिए कार्य करती थी। आज इस संस्था की विश्व के सौ से अधिक देशों में लगभग 700 शाखाएँ हैं। आज इस शाखा की, आज इस संस्था की विश्व के सौ से अधिक शहरों में लगभग 700 शाखाएँ हैं। मदर टेरेसा ने कोलकाता को केंद्र बनाया और अपनी संस्था की गतिविधियाँ कोलकाता से ही शुरू की।
आज इनके, आज उनके संगठन मिशनरी ऑफ़ चैरिटी की शाखाएँ दुनिया के कोने कोने में फैली हैं। अपने जीवन के अंतिम दिन तक मदर टेरेसा अनाथ, अनाश्रित और पीड़ितों के उद्धार कार्य में अविरल यानी लगातार लगी रही। उनका अपना जीवन बिल्कुल सादा था। उनके कमरे में एक पंखा तक नहीं था। मदर टेरेसा ने कोलकाता में बेसहारा बच्चों तथा सड़क के किनारे पड़े असहाय रोगियों की दयनीय स्थिति देखी। उन्होंने उनकी सेवा को जीवन का लक्ष्य बना लिया। उन्होंने फुटपाथ पर पड़े हुए न जाने कितने रोते, सिसकते रोगियों और मरणासन असहायों को प्यार से उठाया। अपने सेवा केंद्रों में उनका उपचार कर उन्हें स्वस्थ किया। ऐसे भी बीमार थे जिनका जीवित रह पाना असंभव था। मदर टेरेसा ने उन्हें भी अकेला नहीं छोड़ा। सेवा शुश्रूषा से कर उनके अंतिम समय को शांतिपूर्ण अवश्य बना दिया। दुखी मानवता की सेवा ही मदर टेरेसा के जीवन का क्या था? व्रत था। उनका कहना था कि असहायों की सेवा में ही ईश्वर की कृपा के दर्शन हो सकते हैं। पीड़ितों, असहायों के धर्म और विश्वास से उन्हें कुछ लेना देना नहीं था। उन्होंने विश्व भर में घूम घूम कर लोगों का ध्यान पीड़ितों की ओर खींचा। लोगों की मदद के लिए उन्हें आगे आने के लिए प्रेरित किया। पीड़ित मानवता की सेवा के लिए मदर टेरेसा को अनेक राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय सम्मान, पुरस्कार प्राप्त हुए। सन उन्नीस सौ बासठ में उन्हें पद्मश्री और रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया। सन उन्नीस सौ इकहत्तर में उन्हें पॉप जॉन तेईसवां पुरस्कार, जॉन एफ़ कैनेडी पुरस्कार तथा उन्नीस सौ बहत्तर में जवाहरलाल नेहरू शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। सन उन्नीस सौ तिहत्तर में टेम्पलटन पुरस्कार और उन्नीस में विश्व शांति के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। सन 1980 में उन्हें भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न और उन्नीस में मेडल ऑफ़ फ्रीडम से भी सम्मानित किया गया। अब तो उनके सम्मान में संयुक्त राष्ट्र संघ की संस्था विश्व खाद्य संगठन द्वारा एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्रतिवर्ष दिया जाता है। इस सब, इस पुरस्कार के साथ दिए जाने वाले पदक के एक और मदर टेरेसा के चेहरे की क्या बनी हुई होती है? आकृति बनी होती है। मदर टेरेसा सचमुच एक ममतामयी माँ थी। उनके, जिनके असंख्य बच्चे थे। अपनी तकलीफों की तनिक भी चिंता किए बिना वे निसहाय लोगों की क्या, का सहारा बनी रही। उनके जैसे निस्वार्थ व्यक्ति सदियों में एक बार ही इस पृथ्वी पर अवतरित होते यानी जन्म लेते हैं। उनके छोटे से कमज़ोर बूढ़े शरीर में ऐसा मज़बूत व्यक्तित्व छिपा था कि राजा, रानी, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री तक उनके सम्मान में खड़े हो उठे। जब उनसे एक बार पूछा गया कि उन्हें इतना सब करने की प्रेरणा कहाँ से मिली तो उन्होंने बड़ी सादगी से उत्तर दिया, ईसा मसीह और बाइबिल से। कहाँ से मिली? ईसा मसीह और बाइबिल से। आज भले ही मदर टेरेसा हमारे बीच नहीं है, किंतु उनके प्रेम का संदेश मिशनरी ऑफ़ चैरिटी के माध्यम से सदैव जीवित रहेगा। तो बेटा ये चैप्टर आज आपका यहाँ कंप्लीट होता है। इससे संबंधित जो क्वेश्चन आंसर है वो मैं आपको कल कराऊँगी। धन्यवाद।